हम कि जाने गेलियै खाली कहलकै फ़ोन करके जल्दी आबो हमरा गोली मारि देलको।
आपके शहर खगड़िया का गौरव शादी ब्याह व अन्य अवसरों पर आभूषण व जेवरातों की खरीदारी के लिए एक बार अवश्य पधारें। हमारा पता है न्यू गोपाल ज्वेलर्स थाना रोड खगड़िया।
नमस्कार, मैं सूरज कुमार झा और आप देख रहे हैं बिहार दैनिक न्यूज़ चैनल। मैं आपको बता दूं, अभी हमारी उपस्थिति जो है बेगूसराय जिला अंतर्गत चमराही नामक गांव में है, जो कि बहुआरा पंचायत में पड़ता है। और लगातार जो मतलब बिहार में और खगड़िया बेगूसराय जिला का जो क्राइम स्तर है दिन ब दिन कितना बढ़ता जा रहा है, वो दिखाने के लिए आज आपके समक्ष इस वीडियो को लेके हम आ रहे हैं। अभी हम जिस दरवाजे पे खड़े हैं उस घर से के मतलब एक युवा थे, युवक थे, जिनका की नाम उदय महतो था। और शायद दुहाबी करते थे, दूध खरीद बिक्री का काम था उनका। दूध के लिए आ, सभी गांव में जाते थे, आते थे और खरीद बिक्री का काम करते थे। उनके पिताजी का नाम अजय प्रसाद महतो हैं। घर चमराही में है और घटना स्थल हम आपको बता दें जो मतलब बेखौफ होके अपराधी और रात्रि के लगभग साढ़े नौ दस बजे के आसपास आ, बेला स्थित जो है इंडियन पब्लिक स्कूल है, प्राइवेट संस्थान है, उसके इर्द गिर्द जो है जहाँ की दोनों थाना का जो है चेक पॉइंट है, एक तरह से कहा जाए जो परिहारा थाना का जो बैरियर बना हुआ रहता है उसी जगह रहता है। ओलापुर गंगौर थाना की गश्ती की गाड़ी भी जाती है तो वहीं जाती है। लगभग जो है समय भी जो है गश्ती का ही रह था, साढ़े नौ दस बजे तक थाना को उस आसपास रहना चाहिए था, लेकिन वहाँ पे थाना मौजूद नहीं थी और अपराधी बेखौफ जो है उनके पेट में जो है गोली दाग के, सीने में गोली दाग के निकल पड़ा वहाँ से। गोली लगने के बाद जैसा कि सूत्रों से पता चला, जो गोली लगने के बाद भी वो काफ़ी देर तक जीवित रहे और उनको बेगूसराय ले जाया गया। बेगूसराय के बाद बेगूसराय के डॉक्टरों ने उनको नकारा तो फिर पटना रेफर किया गया। पटना जाते समय रास्ता में ही उनकी मृत्यु हो जाती है। तो सबसे पहले तो हम बोलना चाहेंगे जो बिहार में जो ये अपराध है कैसे रुकेगा और कब थमेगा। महीना दिन पहले का घटना आपको याद होगा, जो पत्रकार सुभाष, वो भी शायद इसी पंचायत से आते थे, बहुआरा पंचायत से ही आते थे। घटना स्थल भी सेम ही, मतलब आधा क्या थी 500 मीटर का भी डिस्टेंस नहीं था। उस पत्रकार सुभाष कुमार की हत्या संध्या के 8 बजे हो गई।
आज महीना दिन भी नहीं बीता, दूसरी हत्या उसी जगह पे उसी थाना क्षेत्र के अपराधी बेखौफ होके दूसरी हत्या कर चुके हैं। अभी आ चुके हैं हम इनके परिजन के पास। सुबह से कहीं हम बाहर थे, समय नहीं मिला, नहीं तो हम पहले भी आते। तो सबसे पहले हम रुख करेंगे जो अजय जी जो है, अजय प्रसाद महतो, इन्हीं के पुत्र थे वे। और
Ten plus two I I T JEE medical entrance के लिए अब पटना, दिल्ली या कोटा क्यों जाना, बस एक बार विजिट करें विटोरियल में अग्रणी कोसी साइंस क्लासेस खगड़िया। हमारा पता है महिला थाना रोड, गौशाला परिसर के पूरब, खगड़िया।
क्या वो लड़का है आपको?
दो लड़का है।
दो लड़का है।
हाँ हाँ बड़ा उदय।
ये बड़ा वाला था कि उदय था?
हाँ।
क्या कोई पुरानी दुश्मनी थी या क्या था?
नहीं सर ककरो से दुश्मनी नहीं था।
अच्छा,
दुश्मनी कुछ नहीं था ये हमको बेटा को ले लिया आरोप।
मतलब स्पष्ट नहीं समझ पा रहे हैं जो मतलब हत्या जब हो गई तो किस कारण से हत्या हुई, क्या कारण?
पौने हाँ। और कारण से हुआ तो हमको कोई मालूम नहीं है।
अच्छा
कैसे हुआ कोई मालूम नहीं है। हम तो जाते नहीं थे।
अच्छा
इसी कारण वो गया तो हम फ़ोन किया वो लेकिन होश में था।
अच्छा
फ़ोन किया तब हम दरबर मार के मोटरसाइकिल से गए। हम लड़का को उठाए लेकिन तखनी ठीक था।
अच्छा,
वो पटना रेफर किया तब गया गोली और निकलवा कर मर गया बेटा।
क्या गोली लगा था?
तीन गोली चला था।
तीन गोली उनके शरीर में लगा था।
हाँ।
और तीनों गोली कहाँ कहाँ लगा था?
तीन गोली एगो अंदर में हाइड्रोसिल के बगल में एक पीठ पर एक टंकी के बगल में लगा हुआ था।
मतलब मोटरसाइकिल में।
टंकी बूढ़
अब रही दुश्मनी की बात, जैसा कि उनके पिताजी ने कहा जो इनको तो पता नहीं है, तो मरने से पहले तो उनसे कुछ बातचीत तो हुई होगी आपको बेटा से?
कुछ नहीं हुआ। हम कहा कि जो हमको पीछे से गोली मार दिया चलते गाड़ी में मार दिया।
अच्छा, चलते गाड़ी में गोली मार दिया।
हाँ हाँ।
आ, क्या मतलब कोई वजह नहीं बताया, आदमी पहचान की हुआ कि नहीं?
कुछ नहीं नहीं वो पीछे से नहीं मारा गोली पीछे से मारा और भाग गया।
अच्छा, तो आखिर कारण क्या था गोली चलाने का, ये स्पष्ट नहीं हो पा रहा है। कोई आदमी अगर गोली चलाएगा, हम आ, बेमतलब का तो किसी को गोली नहीं मार सकता है कोई। आ, तो वो जो है अगर गोली चला, बाद में कहते हैं आप होश में भी था, आपको कॉल भी किया, होश में आने के बाद उससे आपसे क्या बातचीत हुई?
हमको कहा कि खाली हमको गोली मार दिया पीछे से।
अच्छा। अच्छा,
हम उसको भर पंजा के पकड़े और बारिश पड़ रहा था और दस मिनट खड़ा रखे इसके बाद गाड़ी आया तुरंत लोड के चढ़ा दिए वो चले गए बेगूसराय बेगूसराय से वो रेफर कर दिया पटना को आधे रास्ते में मर गया।
अच्छा, आप अपना परिचय देंगे सर, आप कौन है?
हम फूफा हुए।
अच्छा, मृतक के फूफा हुए आप। आपको क्या लगता है जो मतलब किस तरह क्यों इनकी हत्या हुई, क्या कारण हो सकता है?
अब ये काम था इसका दुहाबी का काम था। अब के दुहाबी के सिलसिले में कुछ मान लिया अब क्या सिलसिला था ये इसी सिलसिले में।
लोग
कहीं आ, कहीं ऐसा हो जो कोई पुराना दुश्मनी घर में दियाद में या मतलब ऐसा कुछ होता है जो लोग आपसी रंजिश?
नहीं घर देहात में किसी से दोस्त नहीं।
बहुत सीधा लड़का का किसी से कोई अच्छी तरह का बात नहीं होता था। बहुत बहुत सीधा लड़का।
बहुत सीधा लड़का था। उम्र क्या होगा लगभग उनका?
उनका उम्र लगभग कितना उम्र? उम्र पैंतीस साल सर।
पैंतीस वर्ष उम्र हो चुका था। पैंतीस वर्ष के युवा थे अमूमन मतलब शादीशुदा भी होंगे। शादी क्या को बच्चा था?
दो लड़का था ना तो दो बच्चा था तो एक लड़का ना थोड़ा सा था ना छोटे में मर गया एक लड़की है मात्र।
अच्छा एक लड़की मात्र बची हुई है।
हाँ एक लड़की है।
हाँ, और बच्ची क्या साल की है?
वो आठ साल की है आठ नौ साल की जी इतना बड़ा बच्ची है आठ नौ साल की।
जैसा कि देख सकते हैं आप आ, इनके घर पे हैं, मृतक के घर पे हैं और पता करने का प्रयास हम कर रहे हैं जो मतलब आखिर वजह क्या थी। वजह स्पष्ट नहीं हो पा रहा है जो किस वजह से इनकी हत्या हुई, लेकिन इनके बारे में बताया जाता था जो बहुत हिसाब किताब के शुद्ध आदमी थे, किसी से कोई लाई लटपट नहीं था। और उसके बाद जो है आ, उम्र इनकी तीस से पैंतीस वर्ष की बताई जा रही है, तीस से पैंतीस वर्ष की उम्र बताई जा रही है। उस उम्र के में जो है मतलब आ, दो बच्चा था, एक पहले ही 2015 में डेथ हो चुका है और दूसरा बच्चा जो है इनका अभी बच्ची है जो लगभग आठ से दस साल की है। और आ, अभी तो मतलब शोकाकुल परिवार है और इस शोकाकुल परिवार में मतलब इनके घर में तो मैं कहिए जो एक आ, बड़ा पुत्र था और मातम सा छाया हुआ है, तो सभी किसी के समझ में आ ही नहीं रहा है जो क्या हुआ, कहाँ हुआ, कैसे हुआ।
बूढ़ी दादी है।
आप आप कौन है उदय के?
दादी।
दादी हैं।
हाँ।
आप क्या कहना चाहते हैं इस घटना पे? प्रशासन पुलिस को कुछ कहेंगे?
प्रशासन पुलिसके तऽ राति बोलेलियनि तऽ अयबे नहि केलखिन।
नहीं आए।
नहीं।
खबर दी, खबर देने के बाद भी नहीं आए।
हाँ नहीं आए। तब भोरे उनको फटकारे काहे के लिए कलम हमको दिखाते हैं?
हाँ अच्छा, हाँ, तो पोस्टमार्टम के लिए भी लेके गए थे?
जाइए जाइए घर बैठिए। हाँ। हाँ ले गए।
पोस्टमार्टम हुआ?
हाँ हुआ।
हाँ, तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट फिर आपको दिया कि नहीं अभी तक?
ई सब बात बेटा मर्दे न जानतै।
हाँ, पूरा दयनीय स्थिति है।
खाली हमरा गोली मारि देलको जल्दी आब इतने कहलको।
हम्म।
चल दोबारा फ़ोन केलियै रिसीव केलकै कहलकै कि इंडियन पब्लिक हम घोलटल छियौ जल्दी आब। <laughs> आर कुछ नहीं है
तो कहीं पहचान उहचान नहीं हो पाया जो कौन था?
नहीं बस हमरा नहीं है लागल हम कि जान गेलियै खाली कहलकै फ़ोन करके जल्दी आबो हमरा गोली मारि देलको। <laughs>
देख सकते हैं आप, अब इस पे हम क्या बात बोल सकते हैं।
प्रशासन कुछ नहीं छ केकरो कुछ नहीं हमर दुल्हा बिगाड़े रह बहुत रह इंसान आदमी कते के हेल्प करे रह। कोई महिला बौरा के पुछियो कोई नहीं दुश्मन रह।
और जहाँ तक उनके होश में और खबर में जो है, जो अपराधी जो है दो व्यक्ति थे, वो भी बाइक से सवार थे और लगातार तीन फायरिंग उनके ऊपर हुई, जो एक जो है उनके मतलब जंघा में लगी, दूसरा उनके पीठ पे लगा और तीसरा जो है आप देख सकते हैं जो ये मोटरसाइकिल जो है उसके टंकी में गोली लगी है। और बार बार हम बता रहे हैं जो घटना स्थल जो है ओलापुर गंगौर थाना क्षेत्र का है और आप देख सकते हैं जो वहाँ पे इंडियन पब्लिक स्कूल एक प्राइवेट संस्थान है जिसके गेट पे सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है और एक माला क्लिनिक करके है, जो माला क्लिनिक है ना वहाँ पे कोई हाँ, बेला, बेला, बेला। बेला में माला क्लिनिक करके है, उसका भी उसमें भी सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है। अगर घटना के समय का दोनों सीसीटीवी का फुटेज चेक किया जाए प्रशासन के तरफ से, घटना के आसपास के समय में या घटना के समय में, तो हमको लगता है ज़रूर कोई ना कोई सुराग मिलेगा जिससे कि अपराधी दबोचे जा सकते हैं। का घटना था और उस घटना को लेके हम परिहारा थाना पे अभी हमारी मौजूदगी है। आप देख सकते हैं सहायक थाना परिहारा में हमारी उपस्थिति है और थाना के बड़ा बाबू से हमने बात किया। हमने सोचा जो उनसे चर्चा करें जो रात का हत्याकांड जो हुआ था, चूँकि उस जो मृतक हैं उनका घर परिहारा थाना क्षेत्र के अंदर आता है और जो है परिहारा थाना क्षेत्र के अंदर होने के कारण, लेकिन मृत्यु जो हुई थी वो ओलापुर गंगौर क्षेत्र में हुई थी। वो सीमा ही समझ लीजिए एक तरह से, जो ओलापुर गंगौर थाना और परिहारा थाना का बॉर्डर है, दस कदम आ, आगे पीछे का फासला है। इसमें जो है यहाँ बड़ा बाबू से बात करने के बाद हमको ये बोले जो इसमें हम क्या कर सकते हैं, इसमें तो गंगौर थाना से आप जाके सवाल कीजिए, ये परिहारा थाना के बड़ा बाबू का कहना है। और इन्होंने या तो हम इनसे पूछे जो सर केस कौन लेगा, तो ये बोल रहे हैं जो केस भी वहीं होगा, क्योंकि कोई कहीं जाके मर जाए, मेरे थाना क्षेत्र का है, कोई कहीं मर जाए तो फिर हम उसका केस नहीं लेंगे, जिस क्षेत्र में हुआ था वो क्षेत्र वाला जाने और उस क्षेत्र में केस होगा। यही बात है ना सर? आ, केस था और वासी परिहारा थाना क्षेत्र का था, लेकिन इनके कहे अनुसार अब कंप्लेन गंगौर थाना क्षेत्र में होगा और केस भी गंगौर थाना क्षेत्र में होगा। तो हम गंगौर थाना क्षेत्र के बड़ा बाबू से भी मिलने का प्रयास करेंगे, उनसे जानकारी लेंगे और क्या कुछ कर रही है प्रशासन इस हत्याकांड पे, वो आपको अपडेट देते रहेंगे। कैमरामैन अविनाश कुमार के साथ मैं सूरज कुमार झा, विदा लेता हूँ आपसे, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।